आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुँचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
बात करें यहाँ से अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो guar gum का दिसंबर वायदा देख रहे हैं दस हज़ार दो सौ दस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, डेढ़ फीसदी की तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि guar gum का वायदा बाजार आज भी दस हज़ार के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है। कल को हमने guar gum में दस हज़ार पाँच सौ के भी ऊपर बाजार जाता हुआ देखा था। इसी के साथ बात करें guarseed की, तो guarseed का दिसंबर वायदा देख रहे हैं अब अट्ठावन सौ के बाद सत्तावन सौ चौरासी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। guar gum और guarseed में आज हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में लाल निशान के साथ ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। जो बाजार है वो ऊपरी स्तर से अब कहीं ना कहीं मुनाफा वसूली के साथ टूटता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि guar gum और guarseed की कीमतों में आज निचले आज ऊपरी स्तर से एक मुनाफा वसूली बनती नजर आई है। हालांकि जो एक्सपर्ट हैं उनका ये कहना था कि एक से डेढ़ हफ्ते में अगर एक से दस, एक हफ्ते से, यानी सात से दस दिनों का अगर आउटलुक लेके चला जाए तो guar gum और guarseed की कीमतों में टेक्निकल खरीदारी निकल के सामने आ सकती है। हालांकि फंडामेंटल्स अभी ऐसा सच कुछ है नहीं कि guar gum की और guarseed की कीमतों काफ़ी ऊपर लेके जाए, लेकिन guar gum और guarseed की कीमतों में हमने जब जब crude में अभी तेजी बनी थी तब तब हमने guar gum और guarseed का वायदा बाजार तेज होता हुआ देखा था। हमने कल पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से देख रहे थे कि कच्चे तेल का वायदा बाजार तेजी में था, तेजी में रहा था। कच्चे तेल की कीमतों में तेजी देखने को मिली थी वायदा बाजारों में, जिसका असर guar gum guarseed की कीमतों पर भी हमने पड़ते देखा था और यहाँ से तेजी बनती नजर आई थी guar gum guarseed की कीमतों में भी। guarseed 5900 और guar gum 10,500 तक जाता नजर आया था। हमारे जो एक्सपर्ट है मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक छोटी अवधि में guar gum और guarseed की कीमतों में तेजी देखने को मिल सकती है। ग्वार में मौजूदा स्तर से लगभग तीन से चार फीसदी की तेजी और बनती नजर आ सकती है। एक हफ्ते का टारगेट लेके चला जाए तो guarseed में 6150 और guar gum में 11,100 तक के लेवल्स अमित सजेजा के मुताबिक देखने को मिल सकते हैं। लेकिन ये एक हफ्ते के लिए ही है, ये ज़्यादा लंबी अवधि के लिए नहीं है। ये टेक्निकल खरीदारी है, ये कोई फंडामेंटल्स वाली खरीदारी देखने को नहीं है, नहीं मिलेगी।
आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।